आपकी लाइफ कितना में बुरा टर्न क्यों नले फिर भी छोटी-छोटी चीज़ों में खुशी ढूड़ना ये बहुत ही इंपोर्टेंट है इस ब्यूटिफुल मैसेज के साथ आज की मुवी आती है क्रिस्मस इन ओगस ये 1998 की कोरियन मुवी आज मैं आपको explain करने वाला हूँ ये की love story है तो जल्दी से शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा main character वोन हमें उठता हुआ दिखता है आज का जोए दिन है इसके लिए हार्ट होने वाला है इसे hospital में जाना होता है जब वह वहाँ पहुचता है तो आएक चोटी से लड़की खेल रही होती है इसे खेलता देख वो हसने लगता है और उस चोटी से लड़की को भी हसाता है इसका आज डाइगनोसिस हुआ है पर ये कुछ अच्छा नहीं है वान फिर directly अपने school में आ जाता है जब वह चोटा था तब जिस तरह से खेलता था उसी तरह से सब चीज़े ट्राय करकर देखता है फिर वह ground पर बैठता है सब बच्चे जो खेल रहे होते हैं इन्हें observe करता है यह हमें कहता है कि जब मैं चोटा था तब मैं ऐसे ground के बाहर बैठता था और सब को देखता था यह कैसे खेल रहे है यह हमेशा में देखता रहता था वान कहता है कि आज मुझे realization हुआ है जिसी मेरी मदर गुजर चुकी है उसी तरह से मैं मेरा प्रदर मेरी सिस्टर हम सब इस दुनिया से चले जाने वाले हैं वान फिर अपने शॉप में आ जाता है यह फोटोग्राफि करता है और उखो जहरा उगरा का भी काम कर देता है यहां एक लड़की आती है वो उसके फोटो देखकर बोलती है यह कुछ अच्छे नहीं आया है वान कहता है कि कोई बात नहीं हम फिर से निकाल लेंगे वान के फोटोग्राफ्स अच्छी लगे तो कितने भी बार निकालने के लिए वो ready होता है इस लड़ी को बिठाता है अच्छी तरीके से पोज करने के लिए बोलता है अपना जो काम आता है यह बहुत ही खुशी से वो करता है वान को फिर अपने फ्रेंड का कॉल आता है फ्रेंड के फादर जोते है वो मर चुके होते है फ्रेंड को help चाहिए तो इसलिए वोन वहाता है यह जब सब हो जाता है तो अकेला वो जाड के नीचे बेटता है वो यहाँ सोचने लग जाता है उसे अब बहुत ही बुरा लग रहा है जो वो ऑस्पिटल में गया था तो उसे मालूम था कि उसका डाइगनोसिस बहुत ही बुरा होने वाला है इसके बास बहुत ही कम दिन अब बचे है वोन अपने फ्रेंड के फादर का मेमोरेल देखकर बहुत ही डिस्टर्ब हो जाता है इसके बाद वो ठक कर अपने स्टूडियो में आजाता है वोन स्टूडियो में घुसी रहा होता है तो भी वहाँ एक लड़की आजाती है इसे बहुत ही अजंडली अपने फोटोस की कॉपी बनाने होती है वोन उसे कहता है कि थोड़ी देर बाद आओ अब वो कुछ भी काम नहीं करना चाता यह जित से अंदर आजाती है और जो फोटो उसे कॉपी करने है यह सब उसे दे देती है वोन फिर एक ज़रा गोली लेता है और अपने काम को लग जाता है थोड़ा फ्रेज होने के बाद वो इस लड़की के पास आता है यह जो लड़की है यह हमारा मेन क्यारेक्टर है इसका नाम हरीम है रीम के लिए वोन एक ऐस्क्रिम लेकर आता है यह उसे देता है वो उसे अपलोजाइस करता है उसे कहता है कि मॉर्निंग मेरी ज़रा हार्ट थी यह लड़की उसे पुछती है कि क्या इनलाजमेंट हो चुकी है वो कहता है कि थोटा सा वक्त लगेगा यह दोनों फिर आइसक्रिम खाते है नेक्स्ट अवे वोन का घर दिखाया गया है वोन अपने फादर के साथ रहता है यह दोनों बहुत ही अच्छे कुक होते है इनकी मदर नहीं है तो वैसे भी इनहीं कुक करना पड़ता है बारिश का मोसम अब शुरू हो चुका है ने इस दिन वोन जब पेट्रोल भर रहा होता है तो उसे फिर से रिम दिखती है वो उसे वहाँ good morning करता है जो वो अपने studio में होता है तो कुछ बच्चे उसे घेरे हुए होते है उनने उसे रोल लाकर दिया होता है और यह इनलाज करने वाले होते है यह सब उनकी स्कूल की लेड़कियों की फोटोज होती है यह बहुत चोटे चोटे बच्चे होते है और यह जगड़रे होते है तुम्हारी girlfriend कौन सी है, मेरी girlfriend कौन सी है यह बहुत ही cute one को लगता है जब यह चोटे लटके बाहर आते है तो एक दुसरे को मानने लग जाते है इनके fight one stop करता है यह जब सब हो रहा होता है तो रीम भी वहाँ आ जाती है यह भी यह देखकर बहुत ही हसती है रीम को स्टूडियो में और ज़रा काम होता है वह उन स्टूडियो से अपने घर जा रहा होता है तब ही रस्ते में उसे उसकी ex girlfriend दिखती है वह घाड़ी रोकता है और उसे पुछता है तुम कब वापस आई वह अभी वापस आई हुई होती है उसे कहता है कि तुम थोड़ी भी नहीं बतली यह भी कहती है कि तुम भी ज़रा भी नहीं बतले बहुत ही awkward एक conversation हो रही होती है तो यह कहती ही कि हम फिर से मिलेंगे जब रात होती है तो वह अपने sister से मिलने आता है यह दोनों watermelon खा रहे होते है तिभी उसकी sister उसे पुछती है तुमारी ex girlfriend टाउन में वापस आ चुकी है क्या तुम उससे मिले है वह अन यह subject टाल रहा होता है वह अलग अलग subject लेकर आता है वह कहती है कि तुम अभी भी उससे प्यार करती हो वह अन इस पर जाता ध्यान नी देता next in में हमें दिखता है कि रिम जो है यह parking ticket देने वाली police है वह अन भी बस से जा रहा होता है तो यह क्या करती है उससे पता चलता है रिम किसी से जगड रहे होती है वह अन जब अपने studio में पहुचता है थोड़ी देर बाद रिम भी वहा आ जाती है लोगों के साथ जगड कर रिम frustrated होती है और यहाँ आकर उससे कहती है कि मैं यहाँ ज़रा ठक चुकी हूँ मैं यहाँ ज़रा अराम करना चाती हूँ उससे गर में रग रहे होती है तो वह अन जाकर पंखा भी adjust कर देता है रिम वह अन से पुछती है क्या तुम लियो हो? तुम्हारा जब ऑगस्ट में हो था तो फिर वो कहती है कि मैं लियो के साथ बहुत ही compatible हूँ वह अन से उसका age पुछती है वो guess करती है यह 30 के उपर हो है रिम अपने 20s में होती है रिम उससे पुछती है कि अब तक तुमने शादी क्यों नहीं की वह अन उसे हसते हुए कहता है कि उसके दो बच्चे है रिम उस पर बेलियों नहीं करती है और कहती है कि तुम्हारे कपड़ों से नहीं लगता कि तुम्हारे दो बच्चे होंगे यह फिर वोन के पास बैठती है और सो जाती है थोड़ी देर बाद अपने आग खोलती है और उससे पुछती है कि तुम इतने confidently आज मुझे से कैसे बात कर रहे हो वोन उससे कुछ भी नहीं बोलता नेक सिन में वोन अपने फैमिली के साथ डिनर कर रहा है यह हमें दिखता है वोन के फादर ने आज सब कुछ बनाया होता है वोन के फादर ने आज सब कुछ डिनर वगरा बनाया होता है उसकी सिस्टर, उसकी बेटी, उसकी ब्रदर इनलो यह सब वहां आये होते है वोन की सिस्टर खाने की तारीफ करती है वोन के फादर कहते है कि तुमें तो कभी भी अच्चा कहना बनाना नहीं आता Wonn और उसके father उसे बहुत ही चिडाते है दिनर हो जाने के बाद एक अच्ची से family photo ये लेते है दुशरे दिना में दिखता है कि रीम रस्ते से अकेले जा रही होती है और उसके हाथ में एक बड़ी सी bag होती है ये बहुत ही heavy होती है वहान उसको पास करता है और आगे चला जाता है रिम को लगता है कि चला जा चुका है पर यूटन लेकर उसकी हेल्प करने के लिए आ जाता है उससे पीछे बिटाता है और उससे जहाँ जाना है वहाँ छोड़ देने वाला होता है बाइक ज़रा फास चलाता है जिससे रीम उसे पगड़ ले वो अनुसे बुछता है क्या तुम्हारा कोई बॉइफ्रेंड है वो कहती है क्यों नहीं है वो कहती है कि मुझे कोई interesting मिला ही नहीं है वोन उसे कहता है कि मैं sure हूँ कोई ना कोई तो interesting तो यह मिली जाएगा वोन फिर अपने shop में आ जाता है तो उसके ex-girlfriend वहाँ आती है इसके ex-girlfriend का जो पती है यह बहुत यह abuse है और बहुत जादा drink भी करता है उसकी sister ने यह सब उसे बताया था अब इसके पास आई है तो उसे अंदर बिठाता है अपनी जो 20 साल पुरानी यादे होती है वो फिर से ताजा करने की कोशिश करता है वोन जो था वो अपनी ex-girlfriend की जो डाइरी थी वो चुरा लेता था और वो पढ़ लेता था होता है पर यह थोड़ा सा सही भी होता है इस ex-girlfriend ने सुना है कि वोन बिमार है इसलिए उसे देखनी के लिए वो आई है उसी यह पूछती भी है वोन कहता है कि इतना जादा कुछ सीरियस नहीं है मैं ठीक हो जाऊंगा वोन फिर में बस में दिखाए गया है वो कहता है कि टाइम के साथ हम बहुत ज़ादा बजल जाते है हम दोनों में बहुत सारी awkward conversation हुई पर last में मेरे studio में उसका जो photo था उसने मुझे वो निकालने के लिए बोला वो कहता है कि जो भी चीज़े होती है वो time के साथ fade होती जाती है प्यार का भी ऐसा ही होगा ऐसा उसे लगता है ने इस दिन वो studio में होता है तो रिम फिर से काम लेकर आती है वोन उसके लिए बड़ा साथ आईस्क्रीम वा पैक लेकर आता है रिम में वोन के साथ share करती है वोन जब ये खाता है तो उससे कहती है ये बहुत ही अच्छा मोमेंट ये share करती है नेक्स दे हमें दिखता है कि रिम जिसी भी रिस्टोरण में जाती है वहाँ कि सब कस्टमर सुहाज चले जाती है क्योंकि ये पार्किंग डिकेट उन्हें देश सकती है तो इसलिए रिम को अब कोई भी रिस्टोरण सब नहीं करता क्योंकि उतने टाइम तक उनका बिजनेस है नहीं होता रिम फिर अपने फ्रेंड के साथ बाहरी पास से लेकर खाती है वोन भी रस्ते से जा रहा होता है और उससे देख लेता है वो टरन लेकर इसके पास आ जाता है वोन ने बहुत सारी ग्रोसरी जगरा लाई हुए होती है रिम भी उसके पास आती है इसके बारे में उससे पुछती है वोन को कर सकता है यह देखकर उसे बहुत खुशी होती है रिम की फ्रेंड वान को सही तरीके से देखने के लिए उसके स्टूडियो में काम लेकर आती है रिम धक कर गाड़ी में सोच चुकी होती है इस रात अपने फ्रेंड के पास वान आता है उसका जो फ्रेंड होता है ये कराटे इंस्ट्रक्टर होता है यह दोनों फिर पार्टी करने के लिए होटेल में आते हैं यह बहुत सारी दारों वगरा पीते हैं वो जो अपनी जवायनी और बच्पन के मुमेंट है वो सब शेयर करते हैं वान कहता है यह कैसे तुमने बुचर की डॉटर को डेट किया था यह सुनकर वो दोनों हसने रख जाते हैं रात में बहुत ही पी लेते हैं फिर भी वान को अभी भी ड्रंक होना होता है वान स्टीट पर लड़ खड़ाते हुए जाता है अमने फ्रेंड को मना ही लेता है कि उसे और ज़दा पीनी चाहिए नेकसी में हमें डारेक्ली पुलिस टेशन में दिखाये गए है बहुत ही ओधा ड्रिंक करकर इसने फाइट ले ली थी जब पुलिस टेशन में होते हैं तो आवाजे उससे लिए बहुत ही जाधा हों जाते हैं यह सब को चुप रहने की लिए बोलता है यह अपना control वो lose कर देता है जिस तरह से वो life का control lose कर रहा है पर इसके लिए कुछ जादा वो करने ही सकता पर अब वो यहाँ चिला कर अपना जो गुशा है यह सब कुछ निकाल लेता है उसरे दिन सुबा में उसका फरेंट से call करता है उसने जो सब किया था यह सब उसे सुनाता है वोन को कुछ भी याद नहीं होता रेम फिर से वोन के studio में आती है आज उसे उसकी तस्विर लेनी होती है वोन उसकी तस्विर लेता है और फिर यह दोनों बात करने लग जाते है एक दुसरे की life के बारे में पुछते है वोन पुछता है कि तुम्हारा job तुमें कैसा लगता है वो कहती ही ठीक है जॉब तो जॉब ही होता है वोन के जॉब के बारे में भी वो पुछती है पर इसमें जादा वो थौट नहीं देता रीम का आज पेचे काया हुआ होता है तो वह उन उसे पुछता है कि क्या तुम आज मुझे ट्रीट दोगी तो वह भी इसके लिए मान जाती है थोड़ी दिर बाद वह उन का जो स्टूडी होता है यहाँ एक बड़ी स्फैमिली आती है एक फैमिली फोटो इनको निकालनी होती है यहाँ एक बड़ी आरद होती है इसका जो स्टूडी होता है वह कहता है कि आज तुमारी एक फोटो निकालनी है ये old lady थोड़े साल में मर जाएंगी इसकी जो frame होगी इसके लिए photo जाईए इसलिए ये photo निकालती है old lady को ये photo नहीं निकालना होता पर उसका sun उसे force करता है next scene में हमें दिखता है कि one एक जगा फर फसा हुआ होता है और बहुत सारी बारिश हारी होती है रिम भी वहाँ से गुज़र रही होती है तो वो उसके पास आती है one केता है क्या हम ये अमरेरा शेर कर सकते है वो एक शर्त रखती है अगर तुम ड्रिंक बाई करोगे तो मैं ज़रूर ये शेर करूँगी one भी इसके लिए मान जाता है और वो आज रात साथ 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 बजे उसके पास आने वाली होती है ये एक के अमरेरा शेर करते है रिम को ज़रा रेन लग रही होती है तो अपने पास उसे खिच लेता है उसे वो बारिश नहीं लगने देता जब रात होती है तो और भी बारिश आ रहे होती है और वान रिम का ही अंतिजार कर रहा होता है थोड़ी देर बाद जो ओल लेडी की फोटो उसने ली थी वो भाहा जाती है ये ओल लेडी अब सजदज कर जरा आई है ये वान से कहती है कि तुमने मेरा फोटो लिया था वो उसे अच्छा नहीं लगा था ये उसकी फ्रेम के लिए होगा तो उसे बहुत ही अच्छा इस फोटो में लगना है ये ओल लेडी उसे पुछती है कि क्या तुम मेरी और एक फोटो लोगी है वान कहता है कि क्यो नहीं जरूर लूँगा यह कहती है कि मेरे पास पैसे नहीं है वान इसे कहता है कि मैं कोई भी पैसे नहीं लेने वाला वान इस ओल्ड लेडी की बहुत ही ब्यूटिफूल फोडो निकलता है रात हो जाती है पर फिर भी रीम नहीं आती वॉन फिर घर आता है, बहुत बिजली कड़कड़ा रही हुती है वह बहुती डर चुका होता है, अमने फादर के पास आकर हुश हो जाता है नेक्स दे स्टूडियो में वॉन होता है, तो रिम वहाँ थी है वॉन उससे पुछता है कि कल तुम क्यों नहीं आई थी रिम कहती है कि मेरा मन नहीं था इसलिए वो नहीं आई थी वो जॉब के लिए फिर वहाँ से निकल जाती है यह ज़रा पास आ चुगे थे इसलिए रिम ने ज़रा सा डिस्टन्स मेंटेन किया था नेक सिन में हमें दिखता है वोन के जो फ्रेंड्स होते हैं इनकी रियूनियन हो रही हुते है बच्पन में यह सब जो गेम खेलते थे यही गेम वो आज फिर से कहलते है जैसा वोन अपने जवानी में महसुस करता था जिस तरह से वो फन करता था वो फिर से उसे एक बार जीना है और यही यह सब हो रहा होता है इस games में उसका एक friend हार जाता है और सब पर चिनान लग जाता है मैं जब छोटा था तब भी ऐसा होता है और अब बढ़ा हो चुका हो तो भी ऐसा ही हो रहा है सब इस पर बहुत ही हसने लग जाते है One भी बहुत ही खुश होता है अपने friends के साथ एक पड़ा सा group photo लेता है One जब घर पर होता है तो उसके father टीवी देख रहे होता है उसे एक डिस लगाने के लिए बोलते है One कहता है कि जो टीवी handling विग रहा है वो सब आपको आना चाहिए One जो है जादा दिनों के लिए इस दुनिया में नहीं रहने वाला इसलिए टीवी के handling वो अपने father को सिका रहा होता है टीवी चलाने के जो instruction होते है यह भी अपने father के लिए वो लिखता है जब शाम होती है तो रिम One के पास आती है उनकी जो उस दिन डेट थी वो नहीं होई थी तो इसलिए आज ये शाम उसके साथ वो spend करने वाली है रिम मेकब वहरा लगा कर आई होई होती है तो One उस पर हसता है यह दोनों फिर ज़रा ring करते है और One उसे बुछता है यह तो विकेंड्स वहरा क्या करती हो वो कहती है कि मैं जाहत दर सोती हूँ वो One से भूछती है One कहता है मैं कपड़े दूता हूँ आयर निंग करता हूँ यह सब इन दोनों के boring life हो एक दूसरे को बताते है रिम फिर कहती है कि मेरी जो फ्रेंड है यह amusement park में काम करती है इन डायरेक्ली उसे फिर से डेट पर पूछ रही होती है यह दोनों फिर हमें डायरेक्ली अम्यूजमेंट पार्क में दिखाए गए है यह बहुत ही अच्छा सा day spend करते है यह दोनों फिर सा आईस्क्रीम खाते है दोड़ते है, फ्रूट्स खाते है यह दोनों आज बहुत ही खुश होते है जब यह रात में रस्ते से चल रहे होते है तो वान उसे एक स्टोरी सुनाता है यह स्केरी स्टोरी होती है वो उसे कहता है कि जब मैं आर्मे में था तो मैं और मेरा फ्रेंड एक दिन सो रहे थे मुझे लगा था कि वो मेरे फ्रेंड से आ रही थी पर बात में हमें पता चला यह वहाँ एक डेट बोड़ी है उसे लगा था कि जो आदमी मर चुका है यह फार्ट कर रहा था वॉन कहता है कि हम दोनों मरने के बाद भी घोश बन जाएंगे यह उसे बहुत ही नैचरल लगता है रात में वॉन को बहुत ही तकलिफ होने लग जाती है उसे अब होस्पिटल में एडमीट कर दिया जाता है रिम इस डेट के बाद बहुत ही खुश हो जाती है वो रात में भी वॉन की बारे में ही सोच रही होती है जो वेर स्टोरी वॉन ने उसे बताई थी यही स्टोरी अपने फ्रेंड को बता कर बोर करती है नेक्स दिन जब रिम काम पर जाती है तो उसे पता चलता है कि उसका स्टांसपर होने वाला है यह सुनकर उसे बहुत ही बुरा लग रहा होता है यह फिर वॉन के शॉप में आती है पर यह शॉप क्लोस्ट होती है यह यहाँ बहुत ताइम तो रुखती है पर यहाँ कोई भी नहीं आता थोड़ी दिनों के लिए वह यहाँ से बाहर जाने वाली होती है तो इसलिए वॉन के लिए एक लेटर लिखती है जो यहाँ से गुजर रही होती है तो उसके स्टूडियो में यह लेटर वो डाल देती है दो-तीन दिन गुजर जाते है पर फिर भी यह स्टूडियो ओपन ही नहीं होता वॉन अभी भी होस्पिटल में होता है ये बहुत सारे लेटर स्टूडियो में डालती है वान की सिस्टर होस्पिटल में उसके साथ होती है वान जब स्वय हुआ होता है तो सबने में हसने लग जाता है जब वो उठता है तो वान की सिस्टर उसे चिडाती है कि ऐसा का ड्रीम तुमने देख लिया उससे कही थी है कि तुमारी कोई भी girlfriend तुमें देखने के लिए नहीं आई उससे चिडा रही होती है रिम अपने friends के साथ enjoy करने के लिए love में आती है पर यहाँ भी उससे बहुत ही अकेला मैसुस होता है वान उससे मिलने ही रहा तो इससे वो रोने लग जाती है राद में वान के studio में बहुत जाती है और गुस्ये में खिड़की को तोड़ देती है अब थोड़ी दिन गुजर जाते है और वान अपने studio में आता है जो खिड़की रिम ने तोड़ दी थी उसने repair कर दी है अपने जो letters थे वो भी सही से रख कर वो चली गई है वान जब आता है तो उसके letters पढ़ता है वान को लगता है कि उसे भी रिम के लिए एक letter लिखना चाहिए एक letter उसे लिखता है उसे ढुड़ने के लिए निकल पढ़ता है वो जहाँ job करती थी वहाँ पहुँच जाता है यहाँ से पदा चल जाता है कि रिम नेक्स जगा कहा काम कर रही है रिम जहाँ काम करती है वाँ से देखकर वो चला जाता है अपनी studio में फिर वो आता है रिम को जो photo थी जो उसने ली थी वो देखता है उसके जो अलबम से, बच्पन से, उसकी जो भी सब फोटो से, यह वो देखता है एक बास सब चीजों को याद करता है और हसता है अपने खुद के फ्रेम के लिए खुद की फोटो हो लेता है अब हमें डारेक्ली उसकी जो फोटो है, वो फ्रेम ही दिखती है अब Won मर चुका है रिम को Won ने जो लेटर लिखा था वो अब मिल चुका है रिम Won के स्टूडियो की यहाथी है Won अपने स्टूडियो के बाहर उसका पोर्टफोलिय लगाता है उसने जो सब अच्छे फोटोस लिए है वहाँ लगाता है उसमें रिम का भी फोटो उसने फ्रेम करकर लगाया होता है यह फोटो देखकर रिम को बहुत अच्छा लगता है रिम को Won ने जो लेटर लिखा था वो में अब बढ़कर सुनाया जाता है इस लेटर में Won ने लिखा होता है कि मुझे हमेशा लगा था ये जो love की feeling है ये photograph की तरह होगी टाइम के साथ ये fade हो दी जाएगी पर तुमारे लिए मेरा जो प्यार है ये हमेशा मेरे heart में रहेगा मेरे last moment में हूँ और उससे प्यार करता है विसा उस later में उसने लिखा होता है उसे और thank you और goodbye लिखकर ये later खतम कर देता है रीम फिर हमें इस frame से चली गई है ये दिखता है और सिर्फ one का photo studio उसकी यादे ये सब बाकी है ये movie ये ही खतम हो जाती है movie में one का character उससे हमेशा से पता था कि अब वो थोड़े दिन में मरने वाला है इसने कभी इसका ज़दा tension नहीं लिया उसकी जो सब यादे थे उसने फिर से जी थी के friend के साथ उसने फिर से reunion की थी उसकी जो ex girlfriend थी उससे वो heart broken था पर फिर से रीम के पैर में वो पढ़ चुका था जब भी हो रीम के साथ होता था तो दिल खोल कर वो हसता था जो भी उसके साथ moment है बहुत ये अच्छी तरह किसी जीता था उसने हमेशा लोगों का care किया और किसी को भी उसने hurt नहीं किया वो और ने movie के first में कहा था कि हम कभी ना कभी तो मीठी जाने वाले हैं हमारे जो टाइम है ये सब का सिमी थे तब तक के लिए हमें स्माइल करते रहना है खुशी के साथ ये life जिनी है एक beautiful message के साथ ये movie end होती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे like और comment ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो फ्लीज इस channel के subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया